Hello guys, welcome to Papa property. इस video में हम लोग जानेंगे India के leading real estate developer DLF के बारे में। DLF India की लार्जेस्ट, ओल्डेस्ट और number one real estate developer है। लास्ट 75 इयर्स में DLF ने लगभग 31 million square metre area deliver किया है। New Delhi में Greater Kailash, साउथ एक्स, Hauz Khas और Model Town जैसी 22 कॉलोनी डेवलप करने के बाद गुड़गांव के साइबर सिटी सहित लखनऊ, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई और पुणे जैसे India के 15 स्टेट के 24 सिटीज़ में DLF के plots, office space, apartments, shopping malls, hotels, golf course और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है। DLF की शुरुआत देश के आज़ाद होने से एक साल पहले ही यानी कि 1946 में Chaudhary Raghvendra Singh जी के द्वारा किया गया था। DLF का एम था Delhi में मॉडर्न फैसिलिटी के साथ अर्बन कॉलोनीज़ को डेवलप करना। नाम भी काफ़ी यूनिक था, DLF यानी कि Delhi Land & Finance. अगले कुछ सालों में DLF ने Delhi में कई सारे कॉलोनीज़ को डेवलप किया, जैसे south ex, G K, Hauz Khas, Shivaji Park, Krishna Nagar, Punjabi Bagh. 1957 तक DLF Delhi में 22 कॉलोनीज़ को डेवलप कर चुकी थी। ये सभी कॉलोनीज़ आज भी Delhi की प्राइम लोकेशन है। लेकिन 1957 में DLF को झटका लगा जब डीडीए यानी कि Delhi डेवलपमेंट अथॉरिटी का गठन किया गया। डीडीए के गठन के बाद Delhi में सभी हाउसिंग प्रोजेक्ट और लैंड डेवलपमेंट डीडीए को करना था और प्राइवेट डेवलपर को Delhi में लैंड मिलना बंद हो गया। इसके बाद DLF ने Delhi के पास ही फरीदाबाद में इलेक्ट्रिक मोटर बनाने वाली एक फैक्ट्री लगाई अमेरिकन कंपनी के हेल्प से, और रियल एस्टेट के बाद मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में भी DLF ने एंट्री मारी। Chaudhary Raghvendra Singh जी के बाद DLF की जिम्मेदारी मिली केपी सिंह यानी कि कुशल पाल सिंह जी को। कुशल पाल सिंह यानी कि केपी सिंह Chaudhary Raghvendra Singh जी के दामाद हैं। केपी सिंह DLF को एक नए लेवल पर ले जाना चाहते थे। Delhi में डीडीए के आने के बाद केपी सिंह जी Delhi के अगल बगल के एरिया में लैंड डेवलपमेंट की प्लानिंग करने लगे और उन्हें पसंद आया गुड़गांव, क्योंकि गुड़गांव 1975 के टाइम अनडेवलप्ड रूरल एरिया था, यानी कि वहाँ पर ज़मीन की रेट काफ़ी कम थी। लेकिन कुछ टाइम पहले ही गुड़गांव के बगल में ही इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि अभी Delhi का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, बन गया था। साथ ही मारुति सुजुकी अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट गुड़गांव में डेवलप कर चुकी थी, इसीलिए केपी सिंह जी को गुड़गांव काफ़ी पसंद आया। यहाँ पर एक और बात जान लीजिए, 1975 तक नोएडा एग्जिस्ट नहीं करता था। गुड़गांव में DLF को टाउनशिप बनाने के लिए फेज वन से फेज फाइव तक including cyber hub land development के लिए लगभग 700 अलग अलग फार्मर्स से DLF को लैंड एक्वायर करना था। कहा जाता है कि केपी सिंह जी ने पर्सनली सभी फार्मर्स से मीटिंग किया और सभी फार्मर्स को लैंड देने के लिए रेडी किया, क्योंकि केपी सिंह जी उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर के एक सामान्य जाट फैमिली से बिलोंग करते थे। साथ ही उनका आर्मी बैकग्राउंड इसमें काफ़ी हेल्पफुल रहा। फाइनली DLF ने गुड़गांव में अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लैंड एक्वायर कर लिया। उसके बाद स्टार्ट हुआ गुड़गांव को वर्ल्ड क्लास सिटी के रूप में डेवलप करने का काम।
गुड़गांव IT hub की तरह डेवलप हुआ। साइबर सिटी आज भी India की सबसे प्राइम लोकेशन है office के लिए। वर्ल्ड की फॉर्च्यून 500 कंपनीज में से 250 प्लस कंपनीज का office गुरुग्राम के साइबर सिटी में ही है। गुड़गांव में साइबर सिटी के हिट होने के बाद भुवनेश्वर, हैदराबाद और चेन्नई जैसे शहरों में भी DLF ने साइबर सिटी को डेवलप किया। इसके अलावा पुणे और बेंगलोर जैसे सिटीज़ में hi tech office space, Delhi, Mumbai, Kolkata, Bangalore और गुड़गांव जैसे शहरों में premium residential apartment, Lucknow, Indore, Chandigarh जैसे शहरों में रेसिडेंशियल प्लॉट्स और अभी तक India के 15 स्टेट्स के 24 सिटीज़ में DLF के office स्पेस, अपार्टमेंट्स, होटल्स और शॉपिंग मॉल्स जैसे प्रोजेक्ट हैं। वैसे तो DLF के प्रोजेक्ट पैन India में हैं, यानी कि 24 सिटीज़ में अवेलेबल हैं, लेकिन आज भी DLF के सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट गुड़गांव यानी कि गुरुग्राम में ही है। वैसे क्या आप जानते हैं India में बिजनेस आउटसोर्सिंग यानी कि बीपीओ की शुरुआत DLF के प्रयास से गुड़गांव में ही स्टार्ट हुआ था। गुड़गांव में DLF टाउनशिप में साइबर सिटी सहित फेज वन से फेज फाइव तक टोटल फाइव फेज डेवलप किया गया है। DLF के फेज फाइव में high rise ultra luxury project है, जैसे DLF the Pinnacle, DLF the Icon, DLF the Crest. DLF township का सभी फेज वेल कनेक्टेड है, रैपिड मेट्रो और 14 लेन के एक्सप्रेसवे से है। DLF के टाउनशिप में कई सारे स्टार्स का भी घर है, जैसे इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन विराट कोहली का घर DLF के फेज़ वन में है। DLF टाउनशिप के अलावे भी DLF के प्लॉट्स अवेलेबल हैं गुड़गांव में, जैसे डीएलएफ गार्डन सिटी और अल्मेरा में। अगर आप India के किसी भी सिटी में DLF के प्रोजेक्ट में रहते हैं या फिर इसमें काम करते हैं या फिर अगर आपने DLF में इन्वेस्ट किया है तो प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करना। I hope कि आपको आज का ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। Papa Property चैनल पर अगर आप किसी प्रोजेक्ट या फिर किसी डेवलपर से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बताइए। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।